तो वेलकम बैक फ्रेंड्स, मैं Harshad Ahlawat आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi के बारे में, जो कि जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, जितने भी टॉपिक्स बन सकते हैं, सब कुछ हम आज इस वीडियो में Delhi के बारे में जानेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देखिए, परिचय से स्टार्टिंग करते हैं। तो देखिए, क्षेत्रफल इसका चौदह सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, राजधानी Delhi. सीमाओं की बात करते हो, सीमा उत्तर पश्चिम तथा दक्षिण में हरियाणा एवं पूर्व में उत्तर प्रदेश है। आगे जानते हैं तो देखिए, जनसंख्या की बात करते हैं, जनसंख्या है एक करोड़ सड़सठ लाख सत्तासी हज़ार नौ सौ इकतालीस, जिसमें पुरुष हैं नवासी लाख सत्तासी हज़ार तीन सौ छब्बीस और महिलाएं हैं अठहत्तर लाख छः सौ पंद्रह। और जनसंख्या घनत्व की बात करते हैं तो तेरह ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और जनसंख्या वृद्धि दर 2001 से 2011 तक 21.2 प्रतिशत। और लिंगानुपात की बात करते हैं यदि हम, तो लिंगानुपात आठ सौ अड़सठ महिलाएं प्रति हजार पुरुष। आगे देखते हैं शिशु लिंगानुपात, तो जीरो से छः आयु समूह में आठ सौ इकहत्तर बालिका प्रति हजार बालक। और साक्षरता की बात करते हैं तो छियासी पॉइंट टू प्रतिशत पुरुष हैं, जिसमें नाइन्टी नाइन्टी पॉइंट नाइन प्रतिशत, नब्बे पॉइंट नौ परसेंट, ठीक है। महिलाएं हैं अस्सी पॉइंट आठ परसेंट। और इसमें जीरो से छः वर्ष की आयु वर्ग की जनसंख्या है बीस लाख बारह हज़ार चार सौ चौवन। और साक्षर जनसंख्या है एक करोड़ सत्ताईस लाख सैंतीस हज़ार सात सौ सड़सठ, जिसमें पुरुष साक्षर है इकहत्तर लाख चौरानवे हज़ार आठ सौ छप्पन और महिला साक्षर है पचपन लाख बयालीस हज़ार नौ सौ ग्यारह। विधानसभा मंडल है एक सदनात्मक, ठीक है, विधानसभा। और विधानसभा सदस्यों की संख्या की बात करते हैं तो सदस्यों की संख्या है सत्तर और लोकसभा सदस्यों की संख्या है सात। और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? तीन। और स्थिति की बात करते हैं अगर हम, तो स्थिति उत्तर पश्चिम तथा दक्षिण में हरियाणा एवं पूर्व में उत्तर प्रदेश। कृषि क्षेत्र है लगभग सत्तर हजार हेक्टेयर और वन क्षेत्र इसमें चौदह सौ तैंतालीस हेक्टेयर। राजकीय पशु क्या? नीलगाय। और राजकीय पक्षी क्या है? घरेलू गौरैया। और उच्च न्यायालय कहाँ है? Delhi में ही। पर्वत कहाँ है? अरावली पर्वत, पर्वतमाला के कटक रिज, ठीक है, पर्वत है। शहरी क्षेत्रों का क्षेत्रफल कितना है? नौ सौ चौबीस पॉइंट सिक्स एट वर्ग किलोमीटर। और ग्रामीण क्षेत्रों का क्षेत्रफल कितना है? पाँच सौ अट्ठावन पॉइंट बत्तीस वर्ग किलोमीटर। नगर निकाय कितने हैं? तीन। गांव कितने हैं Delhi में? एक सौ पैंसठ। जिले कितने हैं? ग्यारह। और तहसीलें कितनी हैं? ट्वेंटी सेवन, ठीक है। और औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? एक सौ चौदह एम एम। नदी कौन सी है? नदी Delhi में यमुना। इस राज्य के प्रथम राज्यपाल श्री आदित्यनाथ झा तथा प्रथम मुख्यमंत्री चौधरी ब्रह्म सिंह थे। इस राज्य की प्रमुख भाषा हिंदी, पंजाबी तथा उर्दू है। महाभारत काल में Delhi का नाम इंद्रप्रस्थ था, ठीक है। और सन 1911 में कलकत्ता की जगह Delhi को ब्रिटिश भारत की राजधानी बनाई गई। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता के बाद इसे भारत की राजधानी के रूप में स्वीकार किया गया। संविधान के 69वें संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे द्वारा यहाँ विधानसभा का गठन किया गया तथा केंद्र शासित प्रदेशों में विशेष दर्जा दिया गया। एक फरवरी उन्नीस सौ बानवे से इसे नया नाम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi दिया गया। कब दिया गया? एक फरवरी उन्नीस सौ बानवे। यमुना तट पर अवस्थित यह नगर वर्तमान फिरोज शाह कोटला एवं हुमायूं के मकबरे के बीच अवस्थित था। इस प्रदेश को खंडप्रस्थ और योगिनीपुर के नाम से भी जाना जाता था। बाद के काल में यह क्षेत्र मौर्य, गुप्त, पाल आदि शासकों के अधीन रहा था। इंद्रप्रस्थ के गौतम वंशीय राजाओं के परिवर्ती मयूर वंश के अंतिम कन्नौज शासक राजा दिलू द्वारा इस प्रदेश को जीतकर अपने राज्य में मिला लिया गया। राजा दिलू के राज्यपाल स्वरूप दत्त द्वारा यहाँ दिलू के नाम से नए नगर को बसाया गया। सात सौ छत्तीस ईस्वी में तोमर राजपूतों द्वारा Delhi या दिल्लिका के नाम से एक नगर को विधिवत बसाया गया। दस बावन में अनंगपाल द्वारा, अनंगपाल द्वितीय द्वारा उस नगर का पुनरुद्धार एवं पुनर्निर्माण कर इस नगर की सुरक्षा के लिए लालकोट नामक किले का निर्माण कराया गया। अनंगपाल तीन के शासनकाल में चौहान शासक विग्रहराण द्वारा ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी में इस प्रदेश पर कब्जा कर लिया गया, लेकिन दोनों घरानों में वैवाहिक संबंध की स्थापना के बाद तोमरवंशी वहां चौहान शासकों के अधीन शासक शासन करते थे, ठीक है, करते रहे। आगे देखते हैं तो देखिए आगे है विग्रह राज के पौत्र पृथ्वीराज चौहान राय पिथौरा लालकोट किले का विस्तार कर एवं किला राय पिथौरा के नाम से एक बड़े किले का निर्माण करवाया गया। इसे Delhi का पहला ऐतिहासिक शहर माना जाता है। तराइन के द्वितीय युद्ध उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान की पराजय के बाद ग्यारह सौ तिरानवे में मोहम्मद गोरी के एक गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा Delhi पर अधिकार कर लिया गया।
बारह सौ छह में मोहम्मद गौरी की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने खुद को Delhi का सुल्तान घोषित कर दिया गया। 1210 में पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर ऐबक की मृत्यु हो गई। इसके बाद उसके, इसके बाद इसके बाद उसका दामाद इल्तुतमिश Delhi का सुल्तान बना। तो देखिए, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद सात मुस्लिम वंशों, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश, सूरी वंश तथा मुगल वंश ने एक के बाद एक Delhi पर राज किया और अपनी अपनी रुचि तथा रुझान की छाप Delhi पर छोड़ी। Delhi के प्रसिद्ध कुतुब मीनार की नींव ग्यारह सौ निन्यानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा डाली गई थी। कुतुब मीनार के समीप ही अलाउद्दीन खिलजी द्वारा Delhi का दूसरा नगर सीरी बसाया गया। उसमें 1305 में हौज खास का भी निर्माण करवाया गया। गयासुद्दीन तुगलक 1121 में सीरी के पूर्व तुगलक का बाद नगर की नींव डाली। यह नगर केवल छह वर्षों तक तुगलक साम्राज्य का राजधानी रह पाया। तुगलक वंश के दूसरे बादशाह मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा सीरी और कुतुब के बीच जहांपनाह के नाम से नए नगर की स्थापना की गई, जिसे आज चिराग Delhi के नाम से जाना जाता है। इस स्थान पर बादशाह द्वारा आठ किलोमीटर के घेरे में तेरह दरवाजों वाला एक परकोटा बनवाया गया। तुगलक वंश के तृतीय बादशाह फिरोज शाह तुगलक द्वारा तेरह सौ चौवन में फिरोजाबाद नाम से एक नई राजधानी नगर बसाया गया। इस नगर को आज फिरोज शाह कोटला के नाम से जाना जाता है। लगभग दो शताब्दी के बाद हुमायूं ने अपने अलग एक नगर Delhi फिरोजाबाद नगर के चार किलोमीटर दक्षिण में स्थापित की। ठीक है, ये दोबारा बोलते हैं कि लगभग दो शताब्दी के बाद हुमायूं ने अपनी एक अलग नगर Delhi फिरोजाबाद नगर के चार किलोमीटर दक्षिण में स्थापित की। यह स्थल आज पुराने किले के नाम से मशहूर है। इस नगर की बसावट का काम शेरशाह सूरी द्वारा पूरा किया गया। इसी के द्वारा 1540-44 के दौरान पुराने किले का निर्माण कराया गया। 1638 में शाहजहां द्वारा आज के पुरानी Delhi को शाहजहांबाद के नाम से बसाया गया। उसके द्वारा वहां पर 1648 में लाल किला तथा 1650 में या 1656 के बीच में जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। शाहजहांबाद के चारों तरफ क्वार्ट्जाइट पत्थर की चार दीवारी बनाई गई, जिसके चारों तरफ मुख्य द्वार Delhi gate, Kashmiri gate, Ajmeri gate और लाहौरी गेट के नाम से लगे हुए थे। 1724 में राजा जयसिंह द्वारा जंतर मंतर बनवाया गया तथा साजुद्दीन दौला द्वारा सत्रह सौ तिरपन चौवन में सफदरगंज का मकबरा बनवाया गया था। अंग्रेजों द्वारा पहले भारत की राजधानी कलकत्ता बनाई गई थी, ठीक है, परंतु 1911 में सपाट जॉर्ज पंचम द्वारा Delhi को राजधानी बनाने का निश्चय किया गया।
सन उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात इसे भारत संघ की राजधानी के रूप में स्वीकार किया गया। 1956 में इसे केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया। Delhi पर विधिवत शासन की शुरुआत अंग्रेजों द्वारा 1805 में शुरू की गई। दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के सुझावों के मद्देनजर केंद्र सरकार द्वारा 1 नवंबर 1956 से Delhi की मंत्रिपरिषद और विधायिका का अस्तित्व समाप्त कर दिया गया। उन्नीस सौ सत्तावन में संसद द्वारा पारित Delhi नगर अधिनियम के तहत नगर निगम के गठन के उद्देश्य से उन्नीस सौ अट्ठावन में चुनाव करवाए गए। उन्नीस सौ सत्तावन में ही Delhi विकास अधिनियम पारित हुआ, जिसके तहत Delhi विकास प्राधिकरण की स्थापना हुई। प्राधिकरण द्वारा पहला मास्टर प्लान 1961 से इक्यासी या उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित किया गया। Delhi प्रशासन अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ के द्वारा महानगर परिषद छप्पन निर्वाचित प्लस पाँच मनोनीत सदस्य के गठन का प्रावधान कर Delhi में सीमित प्रतिनिधित्व वाली सरकार की स्थापना की गई। संविधान में उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा Delhi राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे प्रभाव में आया। उन्नीस सौ बानवे से लागू इस अधिनियम के तहत एक विधानसभा तथा Delhi के प्रशासन संचालन के लिए एक उपराज्यपाल तथा उनको इस विषय में सलाह देने के लिए मुख्यमंत्री के अधीन मंत्री परिषद का प्रावधान किया गया। उन्नीस सौ तिरानवे के चुनाव के पश्चात इस अधिनियम के तहत पहली विधानसभा का गठन किया गया। नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में दूसरी विधानसभा गठित की गई। भू आकृतिक दृष्टि से Delhi को तीन भागों में विभाजित किया जाता है: यमुना बाढ़ एवं गिरपदीय मैदान, पहाड़ी प्रदेश तथा मैदानी प्रदेश। Delhi का सबसे ऊंचा स्थान भाटी गांव है, जिसकी ऊंचाई समुद्र तल से 322 मीटर है। Delhi की भू आकृति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व पहाड़ी है, जो राजस्थान की अरावली पहाड़ियों के पर्वत स्कंध की भांति बना है। अनंगपाल प्रथम तोमर वंशी राजा के समय का बना सूरजकुंड आज भी Delhi में मौजूद है। चांदनी चौक का बाजार शाहजहां की लड़की जहां आरा बेगम ने बनवाया था। लाल किला 1648 ईस्वी में बनकर तैयार हुआ, जिसकी नींव सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में रखी गई थी। इस पर 9 करोड़ रुपए का खर्चा आया था। सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में नादिर शाह ने इस नगर को बर्बाद कर दिया था। अंग्रेज अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में राजधानी को Delhi से कलकत्ता ले गए। जून 1911 में Delhi को पुनः भारत की राजधानी बनाया गया। Delhi के लाल किले में बहादुर शाह जफर द्वितीय और सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों के सुप्रसिद्ध राजनीतिक मुकदमे चले। Delhi के इसी लाल किले पर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के दिन स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू ने स्वाधीन भारत का तिरंगा राष्ट्रीय ध्वज फहराया। कुतुब मीनार की ऊंचाई 234 फुट है, जिसमें तीन सौ उनासी सीढ़ियां हैं। पृथ्वी का उसका व्यास सैंतालीस फुट है, जो ऊपर जाकर केवल नौ फुट रह जाता है। लाल किला और जामा मस्जिद मुगल युग की सर्वोत्तम इमारत हुमायूं का मकबरा का निर्माण पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था। नई Delhi में स्थित जंतर मंतर यंत्र मंदिर है, जिसे जयपुर के राजा सवाई जयसिंह ने 1724 में बनवाया था। वर्तमान में नई Delhi का निर्माण सर एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर की देखरेख में अंग्रेजों ने कराया था। नई Delhi में 18 मार्च उन्नीस सौ उनतालीस को महात्मा गांधी ने लक्ष्मी नारायण मंदिर का उद्घाटन किया था, जिसका निर्माण बलदेव दास बिरला ने कराया था। Delhi में 23 दिसंबर 1912 ईस्वी को लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका गया था। इस केस के मास्टर अमीर चंद्र, अवध बिहारी वसंत कुमार तथा भाई बाल मुकुंद को फांसी हुई थी। अंग्रेज सरकार ने 1877, 1903 तथा 1911 ईस्वी में कुल तीन बार Delhi में विशाल दरबार का आयोजन किया था। पहली पहला Delhi दरबार लॉर्ड लिटन के समय में हुआ था, जिसमें महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री घोषित किया था। दूसरा Delhi दरबार लॉर्ड कर्जन द्वारा 1903 में आयोजित किया गया, जिसमें बादशाह एडवर्ड सप्तम की ताजपोशी की घोषणा की गई। तीसरा दरबार लॉर्ड हार्डिंग के समय 1911 में हुआ था। बादशाह जॉर्ज पंचम और उनकी महारानी इस अवसर पर मौजूद थे। तीस Delhi विश्वविद्यालय की स्थापना 1922 ईस्वी में की गई थी, जिसका पुनः संगठन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया गया। तो देखिए, ये थे हमारे Delhi के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।